आज मैं अपने दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि धान, चावल, brown rice, milled rice, polish rice, ये शब्द अलग अलग जो प्रयोग किए जाते हैं, इनका क्या मायने है और ये कैसे एक दूसरे से अलग हैं। अक्सर हमसे सवाल पूछा जाता है कि ब्राउन राइस में और सामान्य चावल में क्या अंतर है, क्या किसी भी चावल से ब्राउन राइस बनाया जा सकता है, इसके क्या क्या गुण होते हैं, इन सारी बातों पे आ, मैं आज चर्चा करूंगा आप लोगों के सामने। आइए हम आपको दिखाते हैं कि जब धान की कटाई होती है तो उस समय कटाई के बाद जब उसकी झड़ाई करने के बाद आपको पैडी मिलता है, जिसको हम धान का दाना, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे मैंने किस्म ली है पूसा बासमती 1509, उसका धान इस तरह से दिखता है, धान का दाना जो है ग्रेन। अब जब इसमें हम मशीन के द्वारा डी हस्किंग करते हैं, डी हस्किंग का अर्थ होता है कि इसके छिलके को बाहर उतारना। तो जब छिलका इसका बाहर उतरता है तो इधर आपका ये छिलका आ गया, बिल्कुल, जिसको हम हस्क बोलते हैं या धान की भूसी बोलते हैं। और धान के दाने के ऊपर से छिलका या हस्क उतारने के बाद हमें जो चावल मिलता है उसको हम ब्राउन राइस बोलते हैं। इसको हम बोलते हैं ब्राउन राइस। इसका रंग भूरे रंग का होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब इसके ऊपर जो है एक पतली परत होती है, जिसको हम वैज्ञानिक भाषा में एल्यूरान बोलते हैं, अंग्रेजी में इसको हम ब्रान बोलते हैं, हिंदी में इसको हम कन बोलते हैं। तो इस ब्रान लेयर को निकालने की प्रक्रिया जो होती है उसको हम मिलिंग कहते हैं। तो ब्राउन राइस की जब हम मिलिंग करते हैं तो पहला पास देते हैं, दूसरा पास देते हैं, फिर इसके बाद तीसरा पास देते हैं, और तीनों पास जब हम देते हैं मशीन के अंदर, मिलिंग के रबर मिल है या बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी आती है, जर्मन मिल्स होती हैं जिसको हम भुलर मिल बोलते हैं, जापान से सटाके की मिल्स आती हैं, बड़ी बड़ी मिलों में इनका प्रयोग किया जाता है। तो जब ब्रान ब्राउन राइस के ऊपर से ब्रान हटा दिया जाता है, जो ब्रान आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये ब्रान है जिसको हम कन बोलते हैं, और इसके बाद ये चावल आपका फाइनली तैयार होकर के मिल गया। इस प्रक्रिया के दौरान जब हम मिलिंग करते हैं, ब्रान हटाते हैं, तो कई एक बार चावल टूटता भी है। तो टूटने के बाद जो चावल बनता है उसको हम ब्रोकन राइस बोलते हैं। ये ब्रोकन राइस हो गया, और ये पूरा चावल है जिसको हम हेड राइस के नाम से ही बोलते हैं, इसको हम हेड राइस भी बोलते हैं। हेड राइस की रिकवरी बहुत महत्वपूर्ण होती है। जितना ज़्यादा हेड राइस या खड़ा चावल निकलेगा उतना ज़्यादा दाम मिलर को मिलेगा। अब इस चावल को जब हम पकाते हैं तो पकाने के बाद बासमती किस्मों में चावल की लंबाई करीब करीब ढाई गुनी, दो गुनी से ढाई गुनी हो जाती है। ये पकाए हुए चावल की लंबाई है। तो ये मिल राइस से बनाया हुआ चावल है, कुक्ड राइस, जैसा कि आप देख रहे हैं।
अब हम आते हैं कि पोषक तत्वों की अगर बात करें तो ब्राउन राइस जो है उसमें से ब्रान नहीं निकला होता है और ब्रान में ही आयरन है, जिंक है, फोलिक एसिड है, ऑयल है, फैटी एसिड है, ये सब चीज़ें ब्रान के अंदर पाई जाती हैं प्रचुर मात्रा में। तो जब ब्राउन राइस में ये पोषक तत्व मौजूद होते हैं और इनको जब हम पकाकर खाते हैं तो पोषक तत्वों के दृष्टिकोण से ब्राउन राइस काफ़ी अच्छा माना जाता है।